हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। आज मैं आप लोग को बताऊंगी कि घर पर पड़े वेस्ट मटेरियल से गमला कैसे बना सकते हैं। देखिए, मैं तीन प्लास्टिक का बोतल ली हूँ, उसका कटिंग कर ली हूँ मैं। देख सकते हैं आप किस तरह से इसमें मैं छोटे-छोटे छेद कर रही हूँ। और इसके साथ फिर एक पाइप, एक डेढ़ फीट का पाइप लेंगे, उसी में गमला बनाना है पाइप के सहारे, जो आप देख सकते हैं। पहले हम होल कर लेते हैं। देखिए इस तरीके से होल कर रहे हैं गरम करके। देखिए पाइप है, एक डेढ़ फीट का पाइप है, इसी में हमको गमला बनाना है। देखिए पाइप में भी मैं ऊपर से दो होल कर ली हूँ ताकि उसको लटका सकूँ। अब देखिए मैं इसमें टेन ओ क्लॉक पेड़ लगाऊंगी। मेरे पास तीन तरह का है, एक लाल वाला, एक उजला वाला और एक गुलाबी। अब देखिए मैं किस तरीके से इसका कटिंग कर ली हूँ। मेरे पास और बहुत सारा है टेन ओ क्लॉक पेड़, उसका मैं कटिंग कर ली हूँ। इसका देखिए मैं पत्ता नीचे से सब साफ कर दे रही हूँ ताकि मैं अच्छा से ग्रोथ कर सकें। देखिए अब पाइप में मैं किस तरह से बोतल को लगा रही हूँ, आप देख सकते हैं। थोड़ा टाइट होगा लेकिन हो जाएगा। इस पौन इंच में एडजस्ट कर दी हूँ। अब छेद में मैं डाल रही हूँ ये प्लांट। पूरा छेद में सब में डाल देना है, सब एक एक करके सभी को छेद में भर देना है ताकि अच्छा लगे। देखिए मैं भर दी हूँ पूरा में, तीनों बोतल में। अब देखिए इसमें हम मट्टी डालूंगी सब में, मतलब एक से डेढ़ इंच तक अंदर जाना चाहिए ताकि मिट्टी से दब जाए। अब मैं बताती हूँ इस गमले की मिट्टी कैसे तैयार करें। देखिए मैं तीस परसेंट गोबर खाद और सत्तर परसेंट मिट्टी ली हूँ और थोड़ा सा किचन वेस्ट का भी है। देखिए अब मैं सबको एक साथ मिला लूँगी अच्छे से ताकि सब मिल जाए और अच्छा मेरा एक मिट्टी तैयार हो, पोषण से भरपूर। देखिए अब मैं भर रही हूँ इसमें गमले में।
किस तरीके से पूरा भर दी हूँ और ऊपर से भी एक एक पेड़ टेन ओ क्लॉक का लगा रही हूँ ताकि ग्रो करे चारों तरफ़ से, तब अच्छा लगे। देखिए कितना सुंदर मेरा गमला तैयार हुआ है, कितना सुंदर हाथ का बना हुआ वेस्ट मटेरियल से एक डीआईवाई तैयार हुआ है। आप इसे घर पर ज़रूर ट्राई करिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Good bye.